जैसा कि हम सब जानते हैं कि नागपुर संत्रा के साथ ही सुपारी व्यापार में अग्रगन्ण है किन्तो इस कारुपार में भी अब भ्रश्णाचार होने लगया है गौरतलब है कि कल कलमनाफ पुलिस वरा कारिवाई कर सोला पर ये ट्रक में लदीज सुपारी की बड़ी खेप पकड़ी गई है जिससे जिले के व्यापार जगत में खलपा निमज गई ग्याथों कि नागपुर में लंबे अंतराल के बाद सुपारी कारुपारियों के खिलाफ कारिवाई की गई है जाकल कलमनाफ पुलिस ने सोला पर ये ट्रक में लदीज सुपारी की बड़ी खेप पकड़ी है बताय जाता है कि यह असम से आई सड़ी सुपारी है लाग रुपे का यह माल सुपारी कारुपारी महमद आफटाप मोतिवाला अलमास अपार्टमेंट मुद्ली आर्चोग शांती नगर नापुन दिवासिका है चर्चा है कि महम्मद आफ्ताप मोती वाला का यहमाल कलंदा शिद्र के कोल्ड स्टोरेज में उतारा जाने वाला था सोनु वहिमाश्य नमक वैक्ती असम के सिल्चर से यहमाल लेकर नाप पुराय थे चर्चा ये भी है कि जिस कोल्ड स्टोरेज में यहमाल उतारा जानी वाला था वो कोल्ड स्टोरेज विनोध हिम्दानी का है खामना निवासी विनोध हिम्दानी का मार्माडी चौक इतवारी में कारले हैं जिसके बीच कलमना पुलिस को भनक लगी तो वरिष्ट अधिकारी को जानकाई दीगी और सिदरान पुलिस परिमंटर 5 के उपायुकत निकितन कदम के मागदर्शन में कलमना के वरिष्ट पुलिस नरिक्षक गोकुल महाजन ने सहयोग्यों के साथ कारिवाई की उक्तमामले में गहन चानपीन होनी पर नागपुर में सुपारी की अवीतर कारुबार का भी बड़ा खुला सा हो सकता है गौर्टलभो की सुद्रों से मिरे जानकारी के अनुसार बदवार को दोपेर में कलमना पुलिस को गुप्त सुचना में दी कि असम से सुपारी की बड़ी खेप नाखपुर भीजी गई है या खेप कलमना शेत्र में कोल स्टोरेज में भीजी जारी है जानकारी मिलने पर कलमना के थानेदार गोकुल महाचन ने टीम को इस कारिवाय में लगा दी कलमना थाने की टीम ने 16 परिया ट्रक क्रमांग एस 31 सी 1643 को कोल सुरिच की और जातिस समय रोका ट्रक में करीब 250 पूरे सुपारी लदी हुई थी जाज के दुरान पता चला कि सुपारी खाने योग के नहीं थी इसलिए पलिस ने ट्रक को मास सहीद जब्ट कर FTA को सुचित कर दिया जाज के दुरान यह पता चला कि सुपारी महमद आफ़ताफ मुतिवाला की है मौमद आफ़ताफ मुतिवाला मुद्लियार चौक में बने अलमास नामक आलिशान अपार्टमेंट में रहता है उस अपार्टमेंट को बनाने वाला भी किसी समय सुपारी के आवीत करूपार में लिपता लेकिन आव बिल्टर का कारूपार करता है इस अपार्टमेंट के अधिकांश खरीदार नापूर के पहार के बताया जाते हैं इसालिशान अपार्टमेंट में रहने पाला मुहमर आफ्ताब मोती वाला सुपारी की कारुबार में कब से लिफ्थ है इसकी जाश पर्टाज शुरू करती गई है इस गटना से इस सुपारी की अवेदर कारुबार की नाम जल्द सामनी आने की उम्मीद की जारी है जसके विशे में जानकरी दी वरिष्ट पुलिस निरिख्षक गोकुल महाचन ने के शुपारी आढ़ों आली ही तावार येतली पुलिस ने अंगली पुलिस नेश ना लवने चली ते अशावर्ट ट्रीशो नाम कारने ताली अन्यव प्रेशान उबागाला त्याची लेखी महिती देने ताली जुशरे जुशी फूड और इंस्पेक्टर ही पुली स्टेशन ला आले अले अंतर त्यानी आमी हे सर्व ट्रक ट्रक मदिल सर्व सुपारी आणि ग्रेशान उर्व आणने ताली आ स्ट्रॉबर्शा पुला सुपारी त्रक चालक आणि मालक आशाम चेजा है या ठिकानी कोल स्टोरिज मेरे हां माल टाकना लोते तेचान अंतर सुपारी चेज मूल मालक है यह मोहम्माद आपताब मोतिवाल एक्तिश्वर शहर शंतिनगर नकपूर अशा है त्रक चालक मालक है असाम चेज असले मुड़े अन्नव सुरक्षा उभागाचे जे अधिगारी आहेत मालोत कर साहे यान्ना सर्वा डिटेल्स आमी सुपूर्ट के लेला है त्यांचे गुरुण जे कारवाई हुईल त्यान अंतर त्या अमिश्यांगर ने कुबिल कारवाई